साल 2020 कोरोना वायरस से शुरू हुआ और किसानों के आंदोलन पर खत्म हो गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं ANB News, मैं हूं आपके साथ संदीप तिवारी। आज 31 दिसंबर है। ये तारीख जुड़ी है एक चार्टर से जिसके तहत एक कंपनी की स्थापना हुई थी। व्यापार करने के इरादे से बनाई गई ये कंपनी बाद में अपना राज चलाने लगी। उन्होंने अपनी सेना तक बना ली थी। एक समय में इसका सिक्का ब्रिटिश सरकार से भी ज़्यादा बोलने लगा था। आपको पूरा मामला विस्तार से बताते हैं। ये कहानी ब्रिटिश इंडिया कंपनी की है जिसने भारत में अंग्रेजी शासन की नींव रखी थी। ये सब शुरू हुआ एज ऑफ डिस्कवरी से। पंद्रहवीं सदी की शुरुआत से सत्रहवीं सदी तक का समय, जब यूरोप के देश अपनी सीमाओं से बाहर निकले थे। ये समय नई जमीनों की तलाश में अपने अपने हितों को साधने के लिए किसी को व्यापार में मुनाफा कमाना था तो किसी को नए मुल्कों को अपना गुलाम बनाना था, तो किसी को संपत्तियों की लूट करनी थी। इस स्केल पर व्यापार या लूट समंदर के रास्ते से ही संभव था। यूरोप के देश जहाज़ों को बेहतर बनाने पर काम कर रहे थे। उन्होंने समंदर में सफ़र को आसान बनाने पर जोर दिया। इस प्रोसेस में पुर्तगाल सबसे आगे था। वही एक जहाजी जिसे वास्को डिगामा के नाम से जानते हैं, कालीकट के तट पर पहुंचने में कामयाब रहा, जो कि समंदर के रास्ते भारत तक पहुंचने वाला पहला यूरोपियन यात्री था। हालांकि उसका स्वागत नहीं हुआ। एक समय ऐसा भी आया जब वास्को डिगामा को स्थानीय लोगों से लड़ाई करनी पड़ी। उसके कई साथियों की हत्या कर दी गई थी। वास्को डिगामा को जान बचाकर वापस भागना पड़ा। वो तीन साल बाद वापस लौटा। इस बार उसने बदला लिया और पुर्तगालियों को भारत में बसाकर ही दम लिया। वास्को डिगामा से पहले भी कई जहाजियों ने भारत पहुंचने की कोशिश की थी। उदाहरण के लिए जैसे कोलंबस रास्ता भटककर अमेरिका पहुंच गया था। कई जहाजी तो समंदर में ही खो गए थे, उनका कभी पता ही नहीं चला। कई समुद्री लुटेरों का शिकार बन गए। इसके बावजूद मिशन चालू रहा। और यूरोप को एशिया के इस हिस्से में इतनी दिलचस्पी क्यों थी, वो आपको सब कुछ बताते हैं हम। वो इतना कुछ गंवाकर यहीं कब्जा क्यों करना चाहते थे? सबसे बड़ी वजह थी मसाले। यूरोप में मसाले उपजते नहीं थे, इनके लिए मसाले सोने से भी ज़्यादा कीमती थे। पुर्तगालियों ने इस खाई को भी पाट दिया। फिर इस खेल में स्पेन भी शामिल हो गया। पुर्तगाल और स्पेन का एक तरफा राज चलने लगा। फिर आया साल 1588। इस साल एक लड़ाई हुई, वो भी निर्णायक वाली। स्पेन के राजा थे फिलिप द्वितीय। उन्होंने 130 करोड़ जहाज़ों वाली सेना तैयार की। आधुनिक गोला बारूद से लैस। इसका नाम था इनविजिबल आर्माडा। अगर हिंदी में कहें तो अजय आर्माडा। फिलिप द्वितीय ने इंग्लैंड पर हमला करने का हुक्म दे दिया था। स्पेन की नौसेना उस दौर में सबसे ताकतवर सेना थी, लेकिन उस साल उनकी किस्मत दगा दे गई और अजय आर्माडा पराजित हो गई। समंदर में स्पेन के एकाधिकार पर गहरी चोट लगी थी। स्पेन दब गया और इंग्लैंड को आगे निकलने का रास्ता मिल गया। सन 1600 का साल आया। साल के अंतिम दिन 31 दिसंबर को कुछ अंग्रेजी व्यापारी महारानी एलिजाबेथ प्रथम से मिलने पहुंचे। उन्होंने भारत के साथ व्यापार की इच्छा प्रकट की। वो जरूरी रकम लगाने के लिए तैयार भी थे। महारानी ने परमिशन भी दे दी। एक चार्टर लाया गया। इसके जरिए ब्रिटिश East India Company को भारत के साथ व्यापार की खुली छूट मिल गई। उन्हें अपने हितों की रक्षा के लिए लड़ाई करने व सेना रखने का तथा हमला करने का भी अधिकार मिल गया। अपने देश में परमिशन तो मिल गई, अब उन्हें भारत में अपनी ज़मीन तैयार करनी थी। इसके लिए रेकी की गई। कई सालों तक मुआयना चलता रहा। फिर 1608 में विलियम हॉकिंस भारत पहुंच गया, वो भी East India Company का प्रतिनिधि बनकर। वो मुगल बादशाह जहांगीर से मिला। वो तीन साल तक जहांगीर के साथ रहा। फिर उसे सूरत में फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति मिल गई। 1613 में East India Company ने भारत में अपनी नींव रखी। इसके बाद उन्होंने मुगल बादशाहों से रिश्ते बनाए, उन्हें टैक्स में छूट के लिए राजी कर लिया, नई जगहों पर फैक्ट्री स्थापित करने की इजाज़त ले ली। उन्होंने फैक्ट्रियों की सुरक्षा के लिए सेना की तैनाती भी की। इन सब सुविधाओं के बदले कंपनी बाहरी आक्रमण से मुगलों को बचाने के लिए राजी हो गई। ये एक चाल थी जो आगे चलकर भारत की गुलामी का आधार बनी। 1707 में औरंगजेब की मौत हो गई। वो आखिरी काबिल बादशाह साबित हुआ। औरंगजेब ने East India Company को कंट्रोल में रखा था। उसके बाद के बादशाह अय्यासी और आपसी लड़ाई में व्यस्त हो गए। उन्होंने कंपनी की तरफ ध्यान ही नहीं दिया। अब धीरे धीरे East India Company को राजनीति का भी स्वाद लग चुका था। आने वाले सालों में भारत के अधिकांश हिस्सों पर कंपनी का राज चला। बीच बीच में अंग्रेजों का विरोध भी हुआ। टीपू सुल्तान और मराठा वीरों ने कंपनी को तगड़ी टक्कर दी, लेकिन कंपनी बहादुर हमेशा बीस साबित हुई। सबसे बड़ा विरोध सामने आया अठारह सौ सत्तावन में, पहले स्वाधीनता संग्राम में, जब देश के कई हिस्सों में बगावत शुरू हुई। कंपनी ने इस विरोध को पैरों के नीचे कुचल दिया। हजारों लोगों को बेरहमी से मार दिया गया। ये अंग्रेजों के खिलाफ पहला संगठित विद्रोह था। ब्रिटेन में बैठी सरकार को लगा कि इस तरह बहुत दिनों तक शासन नहीं चल सकेगा। अठारह सौ अट्ठावन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाकर ब्रिटिश सरकार ने शासन सीधे अपने हाथों में ले लिया। कंपनी की सेना का ब्रिटिश सेना में विलय कर दिया गया। सन 1874 में ब्रिटिश East India Company को भंग कर दिया गया था।
ANB News की एक विनम्र अपील, नए साल के उल्लास में दूसरों का भी रखें ख्याल। शराब पीकर वाहन ना चलाएं। पिकनिक स्पॉट्स पर तेज लाउड स्पीकर ना बजाएं। खुश रहें और दूसरों को भी खुशियां बांटें। इस अपील के साथ आप सभी को ANB News की ओर से नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं।